Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए छुपा हुआ स्टॉक जिसके साथ बड़े बड़े नाम जुड़े जरूर हैं, लेकिन इस स्टॉक को आप शायद ही समझते होंगे, शायद ही पहचानते होंगे। इसके साथ जो नाम जुड़े हैं वो है ONGC, हिंदुस्तान पेट्रोलियम। इन दोनों कंपनीज का ये स्टॉक है, मात्र चालीस रुपए में अवेलेबल है। लेकिन जो मूवमेंट यहां पे मैं पिछले कुछ टाइम पे देख रहा हूं, ऐसा लग रहा है कुछ तो बड़ा होने वाला है। वो जो मूवमेंट है, वो जो निशान है, जो पदचिन्ह है किसी शेर के, अगर आपको शेर के शिकार करना है तो आपको दिखेगा बहुत ही बढ़िया मौका है। जरा देखिए, लेकिन इस मौके को भुनाने के लिए कितना रिस्क है। ऐसा नहीं कि भाई शेर का शिकार करने जा रहे हो, जान ही दे बैठे। <laughs> यही इंपॉर्टेंट पार्ट है, इसीलिए रिस्क मैनेजमेंट हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। That is why we always say share market investment are subject to market risk. तो हमें सबसे पहली प्रायोरिटी क्या है? रिस्क को मैनेज करके चलना। अगर एक बार हमने अपने रिस्क को कैलकुलेट कर लिया, उसके बाद शेयर का शिकार आराम से। अब हम सीधे लेके चलते हैं आपको स्टॉक की तरफ। जरा देखिए, ONGC 71% की हिस्सेदारी, हिंदुस्तान पेट्रोलियम 17% की हिस्सेदारी। आप कहोगे यार ऐसा कौन सा स्टॉक आ गया भाई ये? अब मैं आपको स्टॉक दिखाऊंगा। देखिए, ये स्टॉक कोई और नहीं, Mangalore refinery and petrochemicals limited. Stock का प्राइस मात्र चालीस रुपया, मार्केट कैपिटलाइजेशन सात हजार करोड़। तो कुछ हलचल जो हिंदुस्तान पेट्रोलियम या ONGC में होगी, यहां पे तो आपको देखने को मिलेगी ही। अब क्यों ये स्टॉक मैं लेके आया हूं वो भी देखेंगे, लेकिन इस स्टॉक से जुड़े हुए रिटेल निवेशक अगर देखा जाए, तीन लाख रिटेल निवेशक इससे जुड़े हुए हैं। सोचिए, अब ये मैंगलोर रिफाइनरी की अगर मैं बात करूं, पिछले कुछ टाइम से आपने देखा होगा HPCL में क्या तेजी आई है। HPCL में ONGC तो हमने हंड्रेड रुपीज के लेवल से देखा था, वन ट्वेंटी चला गया, करेक्शन आई है, ये रिजॉल्व होगी तो फिर से धमाका होगा। सोचिए जरा, ONGC हम हंड्रेड रुपीज से टू वन ट्वेंटी तक का सफर बीस प्रतिशत का गेन हमको दे चुका है। लेकिन आज हम MRPL को देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि यहां पे क्या कुछ है। इस स्टॉक में अगर आप देखोगे, वो स्टॉक का मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना कम आपको देखने को मिल रहा है, लेकिन इस कंपनी का रेवेन्यू देखिए फिफ्टी थाउजेंड, सिक्सटी थाउजेंड करोड़। अब आपको क्या यार भैया ये हो क्या रहा है, अभी इसने लॉस भी दिखाया तीन हजार करोड़ का। लेकिन अब ये स्टॉक का मेजर मुद्दा जो है वो ये नहीं है कि भाई कितना प्रॉफिट है कितना लॉस। मेजर मुद्दा ये है कि ये स्टॉक किसी टाइम पे डेढ़ सौ के लेवल पे ट्रेड किया करता था, और अगर आप इस स्टॉक को तसल्ली से देखो, अभी जिस प्राइसिंग पे आया था वो इसका जो प्राइसिंग है तीस पैंतीस रुपए का, वो आज का नहीं, वो इसका बॉटम लेग है। देखिए जरा, और यहाँ से मैं आपको ये स्टॉक बिल्कुल नीचे गिरा इसलिए नहीं लेके आया हूँ, ये स्टॉक वापस जर्नी स्टार्ट कर रहा है, इसीलिए आपके सामने ये वीडियो है। अगर मैं MRPL के बुक वैल्यू को देखता हूं तो वो पैंतीस रुपये है, यानी कि बुक वैल्यू के बिल्कुल आसपास ही अवेलेबल है। और किस तरीके से जो सिचुएशन अभी मैं आपको दिखाऊंगा, आप कहोगे भैया कुछ तो बड़ा यहाँ पे हो रहा है। अब इस स्टॉक का आपके सामने लाने का मकसद ये है, ये बॉटम पॉइंट जो बना था हमारा बीस रुपये के लेवल के आसपास, तेजी आई थी, करेक्शन आया था, फिर से तेजी है और ये हमारे पास आ गया फोर्टी का ब्रेकआउट लेवल। समझ रहे हो आप, एक, एक रेंज ब्रेक हो रही है, एक हायर लो इसने जरूर हमको दिया, लेकिन ये रेंज ब्रेक होगी तो आपको हो गया चालीस से अगर ये साठ भी चला जाता है तो भी पचास प्रतिशत का गेन है, चालीस से साठ भी चला जाता है तो भी पचास प्रतिशत का गेन है। फिफ्टी परसेंट का गेन कम नहीं होता है। फिफ्टी परसेंट अगर आपको कुछ हफ्तों के अंदर मिल जाए तो कम नहीं होता, कुछ महीनों के अंदर मिल जाए तो कम नहीं होता, क्योंकि एफडी में जब आप इन्वेस्ट करते हो तो आपको भाई साल का सात से आठ परसेंट मिलता है। सोचिए अब रिस्क कितना है। Now we will analyse the risk और हम इसको समझेंगे कि क्या सिचुएशन यहाँ पे हमको देखते हुए बन रही है। ये देख रहे हो अभी बुलिश क्रॉस बना नहीं है, अभी बुलिश क्रॉस बनेगा तो उसके बाद फिर से लोग जागेंगे और आप पहले ही जाग रहे हो। ये सिचुएशन जो आप देख रहे हो, आप कहोगे भाई ये क्या है, आप कहोगे ये तो हेड एंड शोल्डर पैटर्न बनता हुआ दिख रहा है, लेकिन अभी के हिसाब से जो पोजीशन बन रही है फोर्टी रुपीज़ के लेवल का उसका स्टॉप लॉस है ये थर्टी फोर की रेंज के आसपास, मात्र छः रुपये का रिस्क। यानी कि अगर मैं यहाँ पे सौ शेयर खरीदता हूँ तो मेरा रिस्क है छः सौ रुपये के आसपास का, और अगर ये स्टॉक यहाँ पे टू हंड्रेड वीक्स यानी कि सेवेंटी की रेंज पे जाता है तो चालीस से सत्तर का सफ़र यानी कि तीस रुपये का सफ़र, और सौ रुपये का अगर तीस से आप देखोगे तो आप कहोगे गेन कितना हुआ आपका, थ्री थाउजेंड रुपीज़ का गेन, थ्री थाउजेंड रुपीज़ का gain with risk of only six hundred. तो मतलब अगर आप, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है because we need to calculate the risk. सबसे पहले तो यही देखना है कि अगर मेरा मैक्सिमम पैसा कितना जा रहा है। और दूसरी बात, जब ये लेवल ब्रेकआउट होगा, जो ये लेवल इंपॉर्टेंट लेवल जो मैं आपको कह रहा हूँ, ये लेवल ब्रेकआउट होगा तो ब्रेकआउट के लिए आपको हमने बताया क्या चाहिए हमको, पुल बैक। तो that pull back will all will be your next big opportunity to increase the position size, क्योंकि जैसे ही ये ब्रेकआउट होगा या अभी के टाइम पे कोई करेक्शन यहाँ पे आ जाए तो ऐसी सिचुएशन आपको देखने को मिलेगी। तो वाह, आप कहोगे वाह वाह मजा आ गया। तो ऐसे छोटे छोटे स्टॉक्स, और साथ के साथ जब ये यहाँ पे एरिया पे ये ब्रेकआउट आ जाएगा, चाहे यहीं पे आपको पहले सिचुएशन मिल जाए और ये ब्रेकआउट होने के बाद जो रैली आ जाएगी तो ये क्या बनेगा, bullish cross. And after that bullish cross हमारी क्या रिक्वायरमेंट होती है, करेक्शन की। That correction will be your next entry point. पूरा प्रोसेस समझ रहे हो आप किस तरीके से। अभी आप इनिशियल लेवल पे इसको देख रहे हो, इनिशियल लेवल के बाद आपने अपना रिस्क कैलकुलेट कर दिया कितना है, स्टार्टिंग हो गई, आपने आपने कहा भाई थोड़ा अभी रिस्क थोड़ा सा मैं कहूँगा कम कम पोजीशन बनाओगे, जब ये चीज़ें ब्रेक हो जाएगी तो जो पुल बैक आएगा या फिर अभी यहाँ पे जो करेक्शन आएगा फिर आपका स्टॉप लॉस और कम हो जाएगा और ऑप्टिमाइज हो जाएगा। तब आपको कहोगे wow that is that will be a big opportunity. जब पुल बैक आएगा या यहाँ पे करेक्शन आएगा तो सोचिए ये स्टॉक अब मैं आपको देखिए, ये जो अभी आप चीज़ें बदलते हुए देख रहे हो ना, वो अभी के टाइम फ्रेम पे है। जब ऐसी चीज़ें अगर आप पीक में बदलते हुए देखोगे तो आप कहोगे हाँ भाई चीज़ें, ये देखिए ये पीक बन रहा है आपके वन टू थ्री फोर, देख रहे हो आप। और जैसी ये रेंज डाउन में ब्रेक होती है तो देखिए अब आप इस सिचुएशन को, ब्रेक होती है, लोअर हाई बनता है, फिर उसके बाद देखिए कहाँ तक गिरा है, वन ट्वेंटी के लेवल पे, वन ट्वेंटी के लेवल पे गिरते गिरते कहाँ तक आया। क्या कोई इसमें इस टाइम पे अगर इन्वेस्ट कर रहा है, ये डाउन स्विंग चल रही है यहाँ पे पूरी की पूरी, कितना रिस्क है सोचिए। और ऊपर से देखिए कहाँ तक गया है सिचुएशन। और इस पूरे के पूरे लेवल को देखोगे तो इस लेवल पे सबसे पीक आरएसआई ने दिखा दिया था। उसके बाद आरएसआई ने क्लियरली कह दिया भाई हमारा तो मोमेंटम खत्म होते जा रहा है। फिर सिक्सटी को भी पार नहीं कर पा रहा था। उसके बाद इसका मतलब कि भाई अब तो ये मोमेंटम खत्म हो चुका है, लॉस हो चुका है। और ये लेवल आप देखिए उसके बाद तो और भी नीचे चला गया, एसिड एरिया से बिल्कुल नीचे खत्म हो गया, निकलो। और ये जो एरिया होता है आरएसआई का, ये फिर देखिए ये तो मतलब खत्म एरिया कहते हैं इसको, वापसी हुई है और फिर से एसिड एरिया में प्रवेश किया है और इसीलिए ये स्टॉक आपके सामने लेके आए। अब प्रवेश कर लिया तो आप धीरे धीरे अप डाउन करके जो जर्नी है वो सत्तर सत्तर के बाद फिर कहीं भी जा सकती है। सोचिए, हिंद ONGC और HPCL का SHARE मैं आपको दिखा रहा था, वही इसके प्रमोटर हैं। अब डेली टाइम फ्रेम पे आते हैं, अब पिक्चर थोड़ा और क्लियर करते हैं। डेली टाइम फ्रेम पे जिस दो सौ के मूविंग एवरेज ने रेजिस्टेंस का काम किया, देख रहे हो ये, वो दो सौ का मूविंग एवरेज अब सपोर्ट का काम करने लग गया। वाह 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 है कि नहीं है। बुलिश क्रॉस के बाद की पहली करेक्शन, वाह वाह। अब देखिए, अब आप कहोगे यार ये तो आप बहुत ही सिंपल तरीके से चीजों को समझाते हो। देखिए रैली आती है, हायर लो बनता है, उसके बाद क्या बन रहा है, हायर हाई, ब्रेकआउट आएगा, फिर से क्या बनेगा, करेक्शन, तेजी, पुल बैक। तो ये पूरा का पूरा प्रोसेस है। इस तरीके से प्रोसेस आपको देखने को मिलेगा, आपको मजा आएगा। और जैसी ही मैं कहूंगा अगर इस लेवल पे ये तेजी आ रही है ना, ये, ये करेक्शन, ये रैली, वाह मजा, मतलब पूरे प्रोसेस से समझिए। अब जैसे फॉर एग्जांपल इसका ये मतलब नहीं कि स्टॉक नीचे नहीं आ सकता, ये तो आपको सबसे पहले लेके चलना है कि अगर स्टॉक आपके अगेंस्ट आए, सपोज मैं अब इसमें एंट्री कर रहा हूँ, वीकली मेरा एरिया है, तो these are माई जो ये बेस पॉइंट है ना, ये मेरा स्टॉप लॉस है थर्टी फोर, इससे थोड़ा एक दो पॉइंट नीचे ही मैं कहूँगा। क्यों? क्योंकि अगर इस एरिया तक आ गया तो मैं सेफ चलूंगा ना, तो एक दो पॉइंट नीचे रहेगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा मेरे लिए। तो सोचिए, अब आपको यार कितनी अच्छी सिचुएशन है, ये तो बहुत बढ़िया माहौल बना के तैयार कर रहा है। तो जब ये माहौल तैयार होगा तो आपको फिलहाल अगर ओवरऑल देखा जाए तो ये वो एरिया देखिए वन टू थ्री फोर जहां से सप्लाई आ रही है। इस सप्लाई में जो बड़े प्लेयर के, जो मैं आपको कह रहा था कि दबे पांव देखो कोई चल रहा है, कोई धीरे धीरे चुपके चुपके इस स्टॉक में बहुत कुछ कर रहा है। बस आपको अपनी नज़रों से नहीं कानों से सुनना है, क्योंकि दिखाई नहीं दे रहा है। अगर नज़रों से देखोगे तो ये आपको दिखेगा कि कोई चुपके चुपके बड़ी बड़ी एंट्रीज ले रहा है, यानी कि कुछ तो गड़बड़ चल रही है इस स्टॉक में। कौन ये चुपके चुपके इतनी बड़ी एंट्री ले रहा है और प्राइस को कंट्रोल करने के लिए कम प्राइस में थोड़ा थोड़ा माल भी ढीला करते जा रहा है ताकि अंदेशा ना हो लोगों को। ये देख रहे हो आप ओवरऑल ये पिक्चर।
ताकि अंदेशा ना हो लोगों को। लेकिन आपको इससे भी शातिर बनना है, आपको सिचुएशन हिसाब से चल के अगर ये नीचे भी कभी आया तो देखना है कि भाई अगर आपका स्टॉप लॉस हिट हो जाए तो स्टॉक को ट्रैक फिर भी करते रहना है, क्योंकि ये स्टॉप लॉस अगर आपका हिट होता है तो वापस री एंट्री का भी कई बार मौका मिलता है, तो उसको भी नहीं छोड़ना है। समझिए पूरी की पूरी प्रोसेस को समझिए, इस दबे पाँव एंट्री लेने वाले को देखिए कि क्या कर रहा है ये, ये ये कोई ना कोई बहुत बड़ा प्लेयर है जो कि काम कर रहा है स्टॉक में, खरीद रहा है स्टॉक को। क्या पता HPCL और ONGC में कोई बड़ी बड़ी एक्टिविटी चल रही हो जिसका आपको अंदेशा नहीं, लेकिन इस बड़े प्लेयर को इसका अंदेशा ज़रूर होगा। सोचने में लगता है, दिखने में लगता है, समाचार बहुत बाद में आएंगे, तब तक सब कुछ हो चुका होगा। तो इसको समझिए, ये MRPL का स्टॉक है। फिलहाल हम भी वाइंड अप करते हैं वीडियो को। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। और इस तरीके से टेक्निकल एनालिसिस अगर आपको सीखनी है तो आप भी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। And thank you, thank you for watching the video.